Hello everyone, welcome back to my channel. So जैसे कि मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था, मैं जा रही हूँ Cambodia, तो मैं हूँ Cambodia की कैपिटल Phnom Penh एंड यहाँ की सेंट्रल मार्केट विजिट विजिट करने वाली हूँ। लेकिन भैया ने मेरे को बताया Russian market भी है, तो मैंने सोचा पहले Russian market चलते हैं क्योंकि नाम रशियन थोड़ा वज़न लगता है ना। तो मैं जैसी चाह रही थी, भैया ने कहा कि यहाँ बहुत चोरी होती हैं, सो आपको आप बहुत केयरफुल रहना। और मैं आपको बता रही हूँ, Cambodia is very unsafe country, so you have to be very careful with your things. Russian market जाते मेरा पूरा पूरा मूड ख़राब हो गया। दो तीन चक्कर लगाए मैंने और उसके बाद मैं वापस आ गई। मेरा बड़ा मन था वीडियो शूट करने का, लेकिन कुछ था नहीं शूट करने के लिए ना, मैंने कुछ लिया, इतने महंगे कपड़े, थर्ड क्लास कपड़े। तो मैं चले गई वहाँ से डायरेक्ट पैदल वॉक करते हुए सेंट्रल मार्केट। यहाँ एक मॉल भी जो मेरे पीछे दिखाई दे रहा है, काफ़ी अच्छा मॉल है और वहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा हाई रेट थे, मतलब बहुत ज़्यादा हाई रेट थे। और ये है सेंट्रल मार्केट का नज़ारा और इस तरीके की दिखती है ये बाहर से।
भाई अब ये शुरू हो गई यहाँ की मार्केट। अभी देखते हैं अंदर कहाँ से जाते हैं।
मज़ा तो मुझे बिल्कुल नहीं आया देखने में, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि चलो भ्रमण कर लेते हैं।
वही।
सबसे अच्छी खास बात इसकी ये है, सुबह आठ बजे खुलती है और दिन के पाँच बजे से बंद हो जाती है, मतलब चार बजे आपको धीरे धीरे बढ़ाते हुए दिखेंगे लोग दुकान। सो uh, उसके बाद इस तरीके कुछ मिलती हैं यहाँ पे फेक चीज़ें और यहाँ पे डायमंड्स का और सोने का, सोने की चीज़ें भी मिलती हैं। प्लस कार के काफ़ी शौकीन हैं यहाँ के लोग। तो भाई मैं तो घूमते घूमते थक गई थी, मैं जवाब दे चुके थे मेरे हाथ पैर। तो मैं चले गई कुछ कॉफ़ी वॉफ़ी पीने। इस बार मैंने पैसे वेस्ट ना करने की सोची, इसलिए मैं चले गई स्टारबक्स। और यहाँ बैठ के रियलाइज़ हुआ कि एक्चुअली मैंने थोड़ा पैसे वेस्ट तो कर ही दिए हैं, बट कोई बात नहीं। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने क्या क्या लिया है। सो यार कुछ बैग लिए मैंने और एक गाउन जो पहन रखा है वो लिया और ये सोविनियर्स लिए, that's it. वो भी इसलिए लिए because उसकी दुकान थोड़ा इंटीरियर में थी और I am his first customer, तो एक दुकानदार दुकानदार का गम समझता है, सिर्फ ये सोच के लिए, अदरवाइज़ मेरा बिल्कुल मन नहीं था। सो तो ये वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करती हूँ और आपसे मिलती हूँ डायरेक्टली Bangkok में, जहाँ से मेरे को बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं, मैंने बहुत सारा सुना है उसके बारे में। So till then take care, bye bye.